हेलो फ्रेंड्स, DENIL CLASSES में आपका स्वागत है। दोस्तों, स्टेनों वैकेंसीज 2024 के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। 2024 में आपको कौन-कौन सी स्टेनों की वैकेंसीज देखने को मिलेंगी। देखो, मैंने आपको पहले भी बताया था कि हाई कोर्ट में स्टेनों की वैकेंसी आएगी, RSMSSB में स्टेनों की वैकेंसी आएगी, एसएससी में स्टेनों की वैकेंसी आएगी और भी कई डिपार्टमेंट में आपको 2024 में स्टेनों की वैकेंसी देखने को मिल जाएगी। ये जो जॉब होती है 3600 ग्रेड पे की जॉब होती है, मतलब दो साल बाद में प्रोबेशन कंप्लीट कर लेने के बाद में आपको लगभग जो सैलरी मिलती है वो पचास हज़ार रुपये, पचास हज़ार प्लस ही आपकी जाएगी, कम नहीं जाएगी, पचास हज़ार के आसपास सैलरी मिलती है। तो एक नंबर नौकरी है, शानदार नौकरी है। आप किसी से भी पूछोगे स्टेनों की नौकरी कैसी है, सब ये बोलेंगे शानदार नौकरी है। अब सवाल ये उठता है कि क्या स्टेनों करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, क्या स्टेनों सीखे या नहीं सीखे। अभी की मैं आपको बता दूं तो अभी तो आपको स्टेनों की काफ़ी वैकेंसी देखने को मिलेंगी। जैसे अभी कल ही राजस्थान हाई कोर्ट में स्टेनों की वैकेंसी आई है, उससे पहले सेशन कोर्ट में स्टेनों की वैकेंसी आई थी। इसके बाद में आपको RSMSSB में स्टेनों की वैकेंसी देखने को मिलेगी, उसके बाद में आपको एसएससी में देखने को मिलेगी और भी कई वैकेंसी देखने को मिलेगी। ये सारी वैकेंसीज आपको देखने को मिल जाएंगी। सिलेबस की बात करें, जितने भी स्टेनों की वैकेंसीज निकलती हैं किसी में भी मैथ नहीं होती है, मैथ नहीं आती है किसी में भी। तो जो मैथ के स्टूडेंट, मैथ जिनकी कमज़ोर है, मैथ के स्टूडेंट नहीं है, उनके लिए फ़ायदा है। राजस्थान में हम बात करें, हाई कोर्ट में तो सिलेबस ही नहीं होता है, केवल स्टेनों करो, टाइपिंग करो, एफिशिएंसी करो। RSMSSB में क्या होता है, वहाँ के जो स्टेनों होते हैं वहाँ पे जीके पूछ लेते हैं, हिंदी इंग्लिश पूछ लेते हैं, ये वाला उसमें सिलेबस रहता है, करंट अफेयर वगैरह ये रहता है, बाकी कोई रीजनिंग मैथ वगैरह कुछ नहीं होता है, ये सिलेबस रहता है। और एसएससी में जो निकलती है उसमें आपसे एक तो इंग्लिश 100 नंबर की इंग्लिश आती है, 50 नंबर की रीजनिंग आती है, 50 नंबर का आपके जीके आ जाता है, 200 नंबर का पेपर होता है। पेपर पास करने के बाद में आपके स्टेनों का पेपर होता है। अब जो हाईकोर्ट की स्टेनों की वैकेंसी निकली है उसमें केवल आपको 70 की स्पीड मांगी है, ज़्यादा स्पीड नहीं मांगी। तो एग्जाम में आप सोच सकते हो 70 से 80 की भी मान सकते हो सकती है, 70 की स्पीड मांगी है, 70 की स्पीड मांगी है। और साथ ही में हम बात करें टाइपिंग और एफिशिएंसी, ये आपको आना चाहिए, बस इतना ही आपको पेपर में करना है। RSMSSB वगैरह इनमें लगभग 100 के आसपास की स्पीड आपको चाहिए होती है। एसएससी में 80 की स्पीड से भी निकलती है और 100 की स्पीड से भी निकलती है। एसएससी में दो वैकेंसी निकलती हैं, एक बारहवीं पास, एक ग्रेजुएशन लेवल की, ग्रुप सी और ग्रुप डी, इस तरह से दो वैकेंसी निकलती हैं। ये हो गई सारी वैकेंसीज की बात, कई वैकेंसीज आपको देखने को मिलेंगी।
इंपॉर्टेंट बात ये आती है कि हमको स्टेनों सीखनी चाहिए, नहीं सीखनी चाहिए, कहाँ से सीखें, कौन सी लिपि से सीखें, उसके बारे में सबसे पहले हम बात कर लेते हैं। सबसे पहले क्या स्टेनों सीखनी चाहिए क्या? देखो, अगर आप समय दे सकते हो, रेगुलर टाइम दे सकते हो, डेली के तीन चार घंटे आप दे सकते हो तो आप सीख लो। अगर आपको लगता है कि आप अच्छा खासा समय दे सकते हो, जैसे कई ऐसे स्टूडेंट देखे हैं मैंने जिनको लिखने का बड़ा शौक है, वो तीन चार घंटे का दस घंटे भी दे देंगे, तो वो जो स्टूडेंट है उनको तो सीखनी ही सीखनी चाहिए, उनको तो हंड्रेड परसेंट स्टेनों सीखनी चाहिए और काफ़ी कम समय में सीख भी लेंगे। ये आपके ऊपर है। देखो, स्टेनों एक लैंग्वेज है, शॉर्ट हैंड है, इसको आप अगर समय दोगे तो जल्दी सीख जाओगे, नहीं तो दस दस साल ही नहीं सीख पाओगे। ढंग से अच्छे से समय दोगे तो छः महीने में भी परफेक्ट हो जाओगे, समय नहीं दोगे तो छः साल में ही नहीं होगे। तो ये ध्यान देना कि ये समय देना ही आपको इसमें पड़ेगा, ठीक है। अब बात आती है कौन सी लिपि से सीखें। अगर आपकी इंग्लिश है तो इंग्लिश से सीख सकते हो, इंग्लिश अच्छी है तो। अगर आपकी हिंदी अच्छी है, जैसे राजस्थान में ज़्यादातर बात करें हिंदी अच्छी होती है, तो आप हिंदी स्टेनों सीख सकते हैं, ठीक है। अभी स्टेनों की मैं बता दूं, आप DENIL Classes से भी स्टेनों सीख सकते हो, ऑनलाइन क्लासेस घर बैठे आप स्टेनों सीख सकते हो। जो अभी जो आपके स्टेनों का कोर्स चल रहा है आपको DENIL Classes की ऐप में मिल जाएगा, जहां आप घर बैठे स्टेनों सीख सकते हो। आपको कुछ नहीं करना, केवल प्रैक्टिस आपको घर बैठे प्रैक्टिस करनी है। यहाँ पे आपको सारा सब कुछ सिखाया जा रहा है और जो जो आपकी प्रॉब्लम आएगी, दिक्कत आएगी, उसके लिए आपको नंबर भी दिए हुए हैं। प्ले स्टोर पे आप जाओगे, प्ले स्टोर पे इस तरह से आपको DENIL Classes की ऐप दिखेगी। जब आप ऐप में जाओ तो यहाँ पे ज़रूर आप रेटिंग ज़रूर देना, फाइव स्टार रेटिंग आप ज़रूर देना। ऐप ओपन करने के बाद में आपको इस तरह से ऐप का इंटरफेस दिखेगा। ये भी मेरे स्क्रीनशॉट लेकर लगाए हुए हैं, आप ओपन करोगे इस तरह से आपको दिखेगा। इसमें जब आप पेड कोर्स में जाओगे, पेड कोर्स में आपको कंप्लीट सारे कोर्सेज मिलेंगे। इसी में आप जब नीचे जाओगे तो आपको यहाँ पे स्टेनों का कोर्स भी मिलेगा, हिंदी स्टेनों ऑनलाइन क्लासेज, जहाँ पे आपको शॉर्ट हैंड की क्लासेज यहाँ पर होती हैं। ये देखो, अभी 26 जनवरी तक मैं इसको वापस केवल नौ सौ निन्यानवे रुपये में कर रखा है, उसके बाद में उन्नीस सौ निन्यानवे का ही होगा। जिन भी स्टूडेंट्स को नहीं पता वो अच्छे से समझ लें। 26 जनवरी तक आपके ये कोर्स 26 जनवरी तक नौ सौ निन्यानवे, फिर ये उन्नीस सौ निन्यानवे का हो जाएगा। हिंदी स्टेनों क्लासेज हैं, कंप्लीट ऑनलाइन क्लासेज होंगी, एक साल की वैलिडिटी रहेगी, नौ सौ निन्यानवे में अभी आपको ये मिल जाएंगी, ठीक है। ये आपकी यहाँ पे क्लासेज हैं, इसमें क्लासेज और भी डलती रहती हैं, अपडेट होती रहती है। जैसे भी डिक्टेशन की क्लासेज आपके इसमें डल जाएंगी, वो भी और अपडेट हो जाएंगी। DENIL Classes से आप स्टेनों सीख सकते हो। स्टेनों के हमारे पास ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों ही बैच चलते हैं, ऑनलाइन भी चलता है और ऑफलाइन भी चलता है। जैन लिपि से यहाँ पे सिखाई जाती है क्योंकि जैन लिपि में जल्दी कवर हो जाती है, जल्दी आप मेहनत करोगे। देखो मैं आपको बताऊं, स्टेनों एक लैंग्वेज है, मैंने ऐसा भी देखा है कि स्टूडेंट चार पाँच महीने में भी अस्सी की स्पीड तक पहुंच जाते हैं। लेकिन वो कौन स्टूडेंट होते हैं? वो वो होते हैं जो बहुत अच्छी खासी मेहनत करते हैं, बहुत अच्छा खासा लिखते हैं। अभी जैसे हाई कोर्ट का एग्ज़ाम आया है, लगभग आपके अप्रैल मई के आसपास एग्ज़ाम होगा, ठीक है। तो आप उसकी तैयारी टारगेट बेस पे कर सकते हैं कि ये निकालना ही निकालना है। जब इस टारगेट पे बना के चलोगे ना तो इस एग्ज़ाम की स्टेनों भी आपसे हो जाएगी। और साथ साथ करना क्या है आपको, स्टेनों कर सकते हो, साथ साथ आप टाइपिंग करनी है, हिंदी की टाइपिंग आपसे पूछी जाएगी हिंदी की स्टेनों में, और साथ साथ आपको एफिशिएंसी, बस इतना ही आपका पेपर रहता है इसमें। तो अभी भी आप अपना हंड्रेड परसेंट दिन रात एक कर देते हो तो यहाँ तक पहुँच जाओगे। सत्तर अस्सी की स्पीड बड़ी बात नहीं है, पहुँच जाओगे। उसके बाद में आपको R S M S S B में मौका मिलेगा, एस एस सी में मौका मिल जाएगा, और भी कई डिपार्टमेंट होंगे जिसमें स्टेनों की वैकेंसीज आ जाएगी। एक टारगेट बना के रखोगे, अच्छी चीज़ है। अच्छा इसलिए भी है कि और जो एग्ज़ाम आते हैं वो चौबीस सौ ग्रेड पे के आते हैं। जैसे एल डी सी के एग्ज़ाम में कितना तो सिलेबस आप पढ़ो, सिलेबस पढ़ने के बाद में टाइपिंग दो, उसके बाद में आपको किस पे लगाएंगे, चौबीस सौ ग्रेड पे पे लगाएंगे। मतलब आपको दो साल बाद लगभग तीस एक हज़ार रुपये, तीस पैंतीस हज़ार रुपये सैलरी देते हैं। यहाँ पे आपको सीधा पचास हज़ार रुपये दो साल बाद मिलेंगे और प्रमोशन आगे होते रहते हैं। इसलिए ये जॉब अच्छी जॉब है। और मैथ जिनको नहीं आती उनके लिए तो ये रामबाण है, बहुत अच्छी नौकरी है। तो अगर आपने टारगेट स्टेनों का बना लिया है या बनाना है तो ये सोच समझ लेना कि यहाँ टाइम देना पड़ेगा। बस ये झंझट आपके नहीं है कि आपको बहुत सारा सिलेबस पढ़ना पड़ेगा। हाई कोर्ट में तो सिलेबस आता ही नहीं है। R S M S M S S M B, R S M S S B, L D C, उसमें क्या आता है, हिंदी इंग्लिश आती है आपके, हिंदी इंग्लिश पढ़ना है, जी के पढ़ना है, बस ये आपको पढ़ना है, थोड़ा करंट अफेयर पढ़ना है। वहाँ भी कोई रीजनिंग मैथ वाला लफड़ा आपके वहाँ भी नहीं है। तो इस हिसाब से अगर आप टारगेट बेस पे चलते हो, एक टारगेट बना लेते हो कि मेरे को स्टेनों ही बनना है, तो आपके लिए बहुत अच्छी नौकरी है। तो ये बहुत अच्छी क्या, बहुत ही अच्छी नौकरी है। ये नौकरी लगने के बाद में आपको सोचना नहीं पड़ेगा कि मेरे को आगे भी तैयारी करें। जैसे आज हम बात करें राजस्थान में एलडीसी, काफ़ी डिपार्टमेंट में हाईकोर्ट में एलडीसी हैं, साथ ही हम बात करें आरएसएमएसएसबी में एलडीसी हैं, काफ़ी डिपार्टमेंट है एलडीसी बन गए। अब उसके बाद में क्या होता है कि हम और आगे बढ़ें, स्टेनों सीखते हैं, तो वो भी स्टेनों सीख सकते हैं और जिनकी अभी तक जॉब नहीं लगी वो भी सीख सकते हैं। लेकिन बात ये ध्यान रखनी है कि आपको टाइम देना पड़ेगा, टाइम ज़रूर आपको देना ही देना पड़ेगा। DENIL CLASSES से भी आप जब कोर्स लोगे तो आपको यहाँ पे हेल्पलाइन नंबर भी वहाँ पे मिल जाएंगे, उस पर भी आप कॉल करके कोई भी समस्या है मैसेज डाल सकते हो कि मेरे ये दिक्कत आ रही है, तो वो आप ज़रूर पूछें। स्टेनों सीखने की सोच रहे हो, नई साल है, शुरू कर दो, सीखो। DENIL CLASSES तो घर बैठे आपको स्टेनों सिखा रहा है, तो आप सोच सकते हो कि यहाँ पे आपको सारा सब कुछ स्टेनों का मिल जाएगा।
तो प्रयास करो तो अच्छे से ढंग से ही आप प्रयास करना। हाई कोर्ट आपके लिए काफ़ी सुनहरा अवसर है, अच्छा अवसर है। वहाँ पे आपको एक बार जब एग्ज़ाम दोगे तो आपको आइडिया भी होगा, पता भी लगेगा किस तरह से पेपर आता है, क्या इसमें सिलेबस है, क्या नहीं है। तो स्टेनों सीखना है, अभी से लग जाओ, अच्छे से दिन रात मेहनत करो, जल्दी बन जाओगे। और वही करोगे आज कर ली कल नहीं करी तो समय लगेगा। समय तभी आप जल्दी लग पाओगे जब समय का सदुपयोग आप करने लग जाओगे, उसको अच्छे से उपयोग में लेने लग जाओगे। तो जिनको भी सीखनी है वो ढंग से अच्छे से लगें, दिन रात एक करें, अच्छे से मेहनत करें, हंड्रेड परसेंट आपकी जॉब लगेगी इसमें। बस आपको टाइम देना पड़ेगा। जॉब लगती किसकी है? आप हम में से किसी के लगती है। जो ज़्यादा पढ़ जाता है वो नौकरी लग जाता है, जो नहीं पढ़ता वो रह जाता है। तो अपना हंड्रेड परसेंट दें, अच्छे से फोकस करें और इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके आपके पास जो भी ग्रुप है उसमें शेयर कर दें। DENIL CLASSES का टेलीग्राम चैनल भी आप ज्वाइन करें, यूट्यूब पे भी आप सब्सक्राइब करके रखें ताकि आपको ऐसी अपडेट मिलती रहे। धन्यवाद।